कर दो आज इस वीडियो में मैं एक नया गैजट लेके आया हूं जो आपके लिए काफी हल्फुल रहने वाला है इस गैजट में हम बात करेंगे जैसे कि मैंने अपनी सेकंड लास वीडियो में आपको बताया था जो मैंने पोस्ट करी है हम अगर अपनी बैटरी चाहे वो किसी भी चीज़ की हो लापटॉप की हो मॉबाइल की हो हमारे ब्लुटूथ स्पीकर की हो या कोई भी इलेक्ट्रोनिक आइटम जिसमें हमारी बैटरी लगी है कोई भी प्रोडक्ट अगर हम उसे ओवर चार्ज करते हैं तो ओवर चार्ज करने की वज़ा से उस बैटरी की हेल्थ पे उसके बैकप में इशू आएगा ही आएगा अब हम बेसिकली करते क्या हैं ओवर नाइट के लिए हम फोन को चार्जिंग में या लैपटॉप को चार्जिंग में या दिन बर हमारा लैपटॉप चार्जिंग में लगा रहता है और उसके बाद कुछ ही महीने बाद हमें लगता है कि ये तो बैक अप ही नहीं दे रहा है इसका solution इस gadget में आपको मिलेगा और definitely ये वीडियो आपके लिए बहुत helpful रहने वाता है आईए इस वीडियो की शुरुवात करते हैं इस वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक ऐसा gadget जो आपके phone को आपके laptop को या किसी भी electronic product जिसमें आपकी battery लगी है जिसे आप charge करते हैं उसे over charge होने से बचाएगा वो product क्या है आप जानना साथ है देखिए ये है वो product इस product को बोलते हैं दोस्तों digital timer socket है इसमें basically एक timer लगा है और इस timer की विज़ा से क्या होता है जब आप timer set करके आप अपने phone को या किसी भी electronic item को charging में लगाते है तो वो उससे उपर charge नहीं होता है कैसे नहीं होता है देखिए मैं इसको zoom करके थोड़ा था pass में लाकर दिखाता हूँ इसमें आप देख सकते हैं ये minute लिखे हैं नंबर लिखे है 1,2,3,4,5 और आगे इसमें 1 के आगे 15 minute लगा है 2 के आगे 30 minute लगा है 3 के आगे 45 minute है 4 के आगे 60 मिनट है 5 के आगे 1 आ रहा है ऐसे ही हम आगे जब बढ़ते रहते हैं तो 9 तक का इसमें है और 9 तक अगर आप इसमें फ्रेस करेंगे तो 4 आर तक आप इसमें कंटिनियसली चार्ज कर सकते हैं अब इसको हम कैसे यूज करेंगे तो दोस्तों इसकी वर्किंग समझने के लिए सबसे पहले हम इसे अपने एक चार्जिंग बोर्ड में लगा देंगे एक्स्टेंशन बोर्ड में एक्स्टेंशन बोर्ड में जब हम इसे लगाते हैं तो यह हमारी हलकी सी लाइट यहाँ पर ब्लिंक करेगी चार्जर हमारा connect हो चुका है, आप देख सकते हैं, red color की light आ रही है, जैसा कि मैंने आपको बताया था, अगर हम इसे एक time प्रेस करेंगे, यह हमने एक time प्रेस किया, one आ गया है, इसमें लिखके, that means, अब यह एक बार हमने इसे प्रेस किया, और one यहाँ पर लिखा रहा है, त तो यह next 15 minute तक continuously charge होता रहेगा, 15 minute के बाद, यह adapter अपने आप बंद हो जाएगा, क्योंकि हमने इसमें one प्रेस किया हुआ है, same as it is, अगर जो मैं इसमें एक बार और प्रेस करता हूँ, तो यह इसमें number two आ गया लिखके, number two that means, कि हमारा 30 minutes सक work करेगा, number three का मतलब होता है, 45 minutes, ऐसे ही number four 60 minutes, number five, one hour 30 minutes, number six, two hours, number seven, two hours 30 minutes, number eight, three hours, और number nine में, that means four hours के लिए हमारे अना continuously अपने किसी भी component को या किसी भी product को charge कर सकता है, तो अब इसका consent यही था कि हमारे product को overcharge होने से बचाएगा, आगे इस वीडियो को मैं और बढ़ाते वे आपको बताता हूँ, तो दोस्तों यह तो था, इस product का हमारे जो products हैं, जो charge होते हैं, mobile, laptop, bluetooth, speaker, और इसमें आभी भी काफी सारे ऐसे products हैं, जैसे की, trimmer है, power bank है, set up box है हमारा टीवी का, laptop है, computers है, agriculture, spray pump है, और हमारा trimmer है, glow sign board है, अगर हमारा जैसे shop पे या कहीं पे कोई glow sign board लगावा है, और हम चा shop से निकलने के बाद इतनी देर तक यह जलता रहे, तो उस वज़ा से भी हम इसमें timer set कर सकते हैं, वो 11 बज़े, 12 बज़े तक जलेगा और उसके बाद हम उसको, अपने आप turn off हो जाएगा, उसके लिए आपको दुबारा शॉक पे आके या घर पे आके उसको on करने की ज़र सकते हैं, यह box के उपर printed रहता है, कि हमारा क्या क्या इसमें product यूज हो सकता है, उस साब इसके उपर लिखा हुआ है, एक final चीज में आपको बताना चाहता हूं, इस product का price क्या होगा, आप जानते हैं, इस product का price सिर्फ 350 है, और यह आपकी 350 रुपीज इंवेस्ट करने के आपके product को कितना बचाएगा, उसकी battery को, उसकी health को बचाएगा, that matters a lot, actually, तो मैं तो आपको कहूँगा कि इस product को use करके देखिये, आपके product को एक नई जान देगा, बैटरी की life को increase करेगा, इसका link में अपने description में आप लोगों को देदूँगा, अगर कोई इसको purchase करना चाह करता है, तो आप मेरे description के link में जाके, उस link के थुरूँ आप इसको Amazon से purchase कर सकते हैं, आशा करता हूँ, ये video आपको पसंद आया हो, अगर ये video आपको अच्छा लगाओ दोस्तों, तो प्लीज इस video को like कीजिएगा, मेरे channel को subscribe करना मत भूलिएगा, ताकि आने वाली और gadgets के आपको time to time मिलती रहे, अपना बहुत बहुत ध्यान रखिये, thank you so very much.